ओम श्यान्ति बाबा हम सभी को निरंतर उमंगुत्साहा में देखना चाहता है कुछ पाने की उमंगुत्साहा, किसी लक्ष तक पहुँचने की उमंगुत्साहा लगन लगी हो ऐसे में मनुस अनेक व्यर्थ की बातों से, अनेक विगनों से मुक्त हो जाता है विगनों में और बातों में वही लोग उलजे हुए है जिने कुछ पाने की लगन नहीं है भगवान सब कुछ देने आया है अगर अब भी हम बातों में व्यस्त रहे अगर अब भी हमने उससे मन चाही शक्तियां और वर्दान न पाए तो भला क्या भगती में पाएंगे, जिसको हम दो युगों से ढूंते थे, जिसके आने की हम रहा तकते थे, जिससे न जाने मन ही मन और भगती में क्या-क्या वाइदे करते थे, जिसको देखने के लिए हमारे नैन प्यासे थे, उसको मिलकर, जब वो हमें इस सब कुछ देने आया है, क्या हम अलवे ले रह सकते हैं, तो अपने जेवन को एक बहुत सुन्दर उमंगुत सहा से भरकर चलें, एक महान लक्स बनाएं, और उसका भी सुन्दर तरीका है, कि तिन-तिन मास के छोटे-छोटे लक्स बना लें, योग का चाट कितना रखना है, स्वमान में किस त उटा सा एक लक्स, और जब हम ऐसा लक्स बनाएंगे, तो उसको सवेरे ही एक-दो बार अपने कागज पर लिख दो, बिलकुल विश्वास और दड़ता के साथ, कि तीन मास में मुझे ये अचीव कर लेना है, तो ब्रेन की समस्थ सक्तियां, अंतरमन की समस्थ सक्तियां, और जीवन में जो भी बाधाएं उस लक्स को पाने के मार्ग में आएंगी, उनसे हम सहज ही पार होते जाएंगे, तो उमंग उत्सा से जीवन को बढ़ना है, घबराना बिलकुल नहीं है, महवीर बनना है, क्योंकि जीवन एक लंबी और सुन्दर यात्रा है, इसमें उतार चड़ाव आते हैं, और हमारा तो फिर माया से युद्ध है, और फिर कल्युक का यंतिम समय है, जिसमें अनेक परिस्थितियां आकर, हमारी इस्थिती की परिक्षा भी लेती हैं, ऐसे में, मन उसका घबरा जाना, उसका कमज़ोर होना भी कहीं कहीं संभव हो जाता है, प्र हमारे सिर पर है, हम कमज़ोर नहीं पढ़ सकते, माया चाहे कितना भी जोर क्यों न लगा ले, चाहे बिन-बिन तरह के स्वरूप बनकर हमारे सामने आए, लेकिन हमें तो माया को परास्त करना ही है, ऐसी लगन, ऐसी द्रड़ता हम अपने मन में रखेंगे, चाहे काम का चाहे क्रोध का, चाहे संसार में लोब की बहुत वृत्यां बढ़ रही हों, चाहे एंकार काम कर रहा हो, चाहे किसी का टकराव सामने आ रहा हो, चाहे कोई हमारे मार को रोक रहा हो, लेकिन हमें तो निरंतर प्रगती के पत पर आगे बढ़ते रहना है, इस विश्वास के स कि हमें रोकने की शक्ति किसी में नहीं है और ये हमें जानना ही चाहिए जो दिरंतर आगे बढ़ता है उस वो बढ़ता ही जाता है क्योंकि परमात्म सहयोग उसके साथ होता है ये बहुत सुन्दर बात हमें ध्यान रखनी है जो तेवरपुटसार्थ कर रहे हैं जो दिरंतर आगे बढ़ना चाते हैं और उसकी प्लानिंग करते हैं उन्हें आगे बढ़ने में बाबा की बहुत मदद मिलती है जिसे भगवान मदद कर रहा हो जिसे भगवान आगे बढ़ा रहा हो उसे भला मनुष्या रोकेंगे आज सारा दिन हम अभ्यास मैं मास्टर सर्व शक्तिवान हूं, सफलता तो मेरा जनम से दधिकार है, और सर्व शक्तिवान स्वयम भगवान मेरे सिर के ऊपर छत्र चाया है, बाबा का हवान करेंगे के हे ज्यान सूर्ये, हे सर्व सक्तिवान, हे खुदा दोस्त, अपना धाम छोड़ कर हमारी छत्र चाया बन जाओ, और फिर विज्वलाइज करेंगे के बाबा उपर से नीचे उतर रहे हैं, अपनी तेजस स्वीकिरने चार और विखेडते हुए, और आगे हमारे सिर के उपर, हम इस सुन्दर दिव्य और सक्तिशाली छत्र चाया के नीचे हैं, सारा दिन इसका सुन्दर अनुभव करेंगे, ओम स्याओं